यह तथ्य भी नहीं भुलाया जा सकता कि महर्षि दयानंद से हिंदी में बोलने तथा लिखने का अनुरोध बंगाल की राजधानी कलकत्ता में ब्रह्म समाज के नेता केशव चंद्र सेन ने किया था। उन दिनों बंगाल में हिंदी के लिए आंदोलन चल रहा था। वहाँ से देवनागर नाम का जो पत्र निकलता था, वह हिंदी के साथ देवनागरी का भी प्रचार करता था। बंगाल के लिए भी वह देवनागरी लिपि चाहते थे। स्वामी दयानंद उस समय तक संस्कृत में बोलते थे। इस अनुरोध के बाद वे हिंदी में बोलने लगे। हिंदी किसी एक क्षेत्र की भाषा न होकर समूचे देश की भाषा है। यदि हम चाहते हैं कि संसद में समूचे राष्ट्र की भावनाएँ व्यक्त हों, हमारा लोकतंत्र गूंगा ना रहे, हम दूसरे देशों के ज्ञान की जूठन को सब कुछ ना समझते रहें, तो हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाए बिना कोई चारा नहीं। इसके साथ इसकी छोटी बड़ी बहनों का भी सम्मान बढ़ाना होगा, किंतु अंग्रेजी की कुर्सी उल्टाए बिना यह सब संभव नहीं है। अतः अंग्रेजी हटाओ, स्वदेशी भाषाएँ अपनाओ, यह भावना जन जन के हृदय में उत्पन्न करनी होगी। डॉक्टर जाकिर हुसैन के शब्दों में राष्ट्रीय एकता का सर्वश्रेष्ठ माध्यम हिंदी है। देश के आज़ाद होने पर बीबीसी लंदन के अधिकारी गांधी जी से ऐसा संदेश लेने पहुँचे थे जिसे वे रेडियो पर सुना सकें। उन दिनों तक बीबीसी से हिंदी में प्रसारण नहीं होते थे। परिणाम यह हुआ कि गांधी जी ने कोई संदेश नहीं दिया। उन्हें यह कहकर लौटा दिया, दुनिया को भूल जाना चाहिए कि गांधी अर्थात भारत अंग्रेजी जानता है। गांधी जी तो कहा करते थे कि यदि मेरे हाथ में देश की बागडोर होती तो आज ही विदेशी भाषा में शिक्षा का दिया जाना बंद कर देता। सारे अध्यापकों को स्वदेशी भाषाएँ अपनाने को मजबूर कर देता। जो आनाकानी करते उन्हें बर्खास्त कर देता। बर्खास्त कर देना, निकाल देना। मैं पाठ्य पुस्तकों के तैयार किए जाने का इंतजार ना करता। विद्वत शिरोमणि डॉक्टर रघुबीर की मान्यता थी कि जब तक भारतवर्ष में अंग्रेजी का प्रयोग होगा तब तक भारतीय जनता और भाषाएँ एक दूसरे के समीप नहीं आ सकेंगी। लोकनायक जयप्रकाश नारायण ने कहा था, मेरा यह सुनिश्चित मत है कि विदेशी भाषा के अनिवार्य रहते हमारे शिक्षार्थियों में राष्ट्रीय स्वाभिमान का विकास हो ही नहीं सकता। स्वतंत्र भारत में अंग्रेजी को अनिवार्य रखना राष्ट्रीय स्वाभिमान के प्रतिकूल है।
प्रसिद्ध समाजवादी नेता डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने तो यहाँ तक कह दिया कि मैं चाहता हूँ कि हिंदुस्तान के साधारण लोग अपने अंग्रेजी के अज्ञान पर लजाएं नहीं, बल्कि घमंड करें। यानी जिनको अंग्रेजी नहीं आती तो उनको शर्मिंदगी महसूस करनी नहीं चाहिए। इस सामंती भाषा को उन्हीं के लिए छोड़ दें जिनके माँ बाप शरीर से नहीं तो आत्मा से अंग्रेज रहे हों। आज कहने को हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा है, किंतु उसे वह स्थान नहीं मिल पा रहा जिसकी वह अधिकारिणी है। हिंदी भारतीयों की भावात्मक अभिव्यक्ति का एकमात्र माध्यम है। इसके अभाव में भारतीयता की अभिव्यक्ति हो ही नहीं सकती। यह भारत की आत्मा है। Thank you.